तो ऐसे भी हम पगला गए हैं इस नीति का नियम देख के झारखंड सरकार जिस तरह नियत बना रहा है नियम।
अगर अगर कल हजारीबाग सभी बेरोजगार छात्र नहीं पहुंचते हैं तो <clears throat> उन लोग का बाबा जी का ठुल्लू के सिवाय कुछ नहीं मिलेगा।
इसके बाद बुद्धि नहीं है, बुद्धि रहता तो आ, इसका जो पीओ है पिंटू बाबू वो, वो अभी ईडी जांच में पकड़ हुआ, उसका दाहिना हाथ माने जाते थे।
काम दुनिया के सब काम छोड़ के सबसे पहले आप niyojan niti बनाइए।
मुख्यमंत्री hemantsoren खतियानी यात्रा पर हैं, लेकिन दूसरी तरफ राजभवन से जो है उस विधेयक को वापस कर दिया गया। लेकिन रामगढ़ उपचुनाव को लेकर जो है युवा आक्रोशित है। बेरोजगार युवा का कहना है कि अब जिस तरीके से जनप्रतिनिधि हमें छलावा करते हैं, अब हम जनप्रतिनिधि को जो है चुनाव में उनको बतलाएंगे कि आखिर क्या होता है। और तमाम जो जो छात्र हैं बेरोजगार, वह जो है नॉमिनेशन करने की बात कह रहे हैं। वही कल हजारीबाग में एक महाजुटान कार्यक्रम jairam mahto और देवेंद्र नाथ महतो जो छात्र नेता है उनके नेतृत्व में एक महाजुटान का कार्यक्रम रखा गया है। इस वक्त हमारे साथ कुछ छात्र मौजूद हैं जो कि रांची से कल हजारीबाग की ओर जाएंगे। तमाम छात्रों का क्या कुछ कहना है रोजगार को लेकर, niyojan niti को लेकर, उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लेकर और रामगढ़ उपचुनाव को लेकर, यह कुछ देखिए।
सबसे पहले तो आपका चैनल को जोहार करते हैं सर। जिस तरह हम रामगढ़ उपचुनाव में देख रहे हैं कि यहाँ वैकेंसी निकलता है तो सब रद्द करता है, फिर निकलता रद्द करता है, तो इसलिए युवा झारखंड के सोचा है, ख़ास करके रामगढ़ उपचुनाव में कि रामगढ़ चुनाव में जितना भी छात्र पढ़ने वाले थाम लिया है कि इस वैकेंसी के रूप में हम लोग भरें और हम लोग भी आजमाएं कि रिजल्ट तुरंत निकलेगा, तुरंत जहाँ रिजल्ट निकलेगा वहाँ क्यों नहीं भरेंगे। इसीलिए हमारे पढ़े लिखे युवा अब थाम लिया कि झारखंड में कुछ नौकरियाँ नहीं होगा तो पढ़ लिख के क्या करें। इसलिए अब एमएलए, विधायक से, मुखिया से, सरपंच सब अब हम लोग लड़का जितना भी पढ़े लिखे हैं सब भरेंगे, कहा कि इसमें तुरंत रिजल्ट निकलता है।
हजारीबाग आप लोग कल जा रहे हैं कार्यक्रम में?
जी हाँ, हमारे टाइगर जयदा, टाइगर जयराम दादा आ रहे हैं, जबकि झारखंड का एक युवाओं का एक क्रांतिकारी नेता है और टाइगर जयराम दादा के आने से और मोटिवेशनल मिलेगा हमारे छात्रों को और पढ़ने लिखे जितने भी जेपीएससी या जेएसएससी स्टूडेंट है उन लोगों को जागरूक करेंगे और कि जो नीति हमारे झारखंड सरकार बनाए हैं उस नीति के बारे में बताएंगे और युवाओं को आक्रोशित करेंगे। देखिए सर, पहला बात तो हम एक एमए के छात्र हूँ और मैं अभी जेएसएससी सीजीएल का भरे थे, पिछले बार रद्द कर दिया, तो ऐसे भी हम पगला गए हैं इस नीति का नियम देख के। झारखंड सरकार जिस तरह नियत बना रहा है नियम, उसके हिसाब से हमको तो अब उम्मीदें छोड़ दी हैं कि नौकरी होगा कि नहीं होगा आगे वाला दिन में। इसलिए हम सोचे हैं कि एक नीति अच्छा से बनाए और जिस प्रकार गलत दोहराए हैं अभी भी उसका एक साल समय है, अभी भी सुधार कर सकते हैं, नहीं तो और आक्रोशित होंगे आने वाला दिन में। इसलिए सरकार से हम कहना चाहेंगे जितना भी नियम है आप विधानसभा में ही नियम बनाए और नीति बनाए, आपको दिल्ली जाने की जरूरत नहीं है। जिस तरह रघुवर सरकार उन्नीस सौ पचासी में अपने विधानसभा में ही एक कैबिनेट बना करके और नीति बनाए, उस तरह आप भी बनाए, आप भी नीति बनाए, वहाँ दिल्ली जाने की जरूरत ही नहीं। इसके बाद बुद्धि नहीं है, बुद्धि रहता तो इसका जो पीओ है पिंटू बाबू, वो, वो अभी ईडी जांच में पकड़ हुआ, उसका दाहिना हाथ माने जाते थे अमित मिश्रा, वो भी पकड़े गए हैं। इसका सब बाहर ही रहता है। तो अपना जब तक हम तो खास कर बोलना चाहेंगे कि जितने युवा है पढ़ने लिखने वाले, वो अगर यदि आगे नहीं आते हैं ना, ये हमारे इस आंदोलन में, और ख़ास करके कल यानी एक तारीख को, यानी बुधवार पड़ता है, कल सभी आह्वान करते हैं हम झारखंडी युवाओं को कि टाइगर जयराम दादा आ रहे हैं और एक तारीख को पहुँचे हजारीबाग गांधी मैदान में, और हमारे टाइगर जयराम दादा दो जो निर्देश देते हैं उस निर्देश का पालन करेंगे।
टाइगर jairam mahto पूरा jharkhand के बेरोजगार युवा है जो अभी भी शिक्षित बेरोजगार युवा सोए हुए हैं। अगर अगर कल हजारीबाग सभी बेरोजगार छात्र नहीं पहुंचते हैं तो <clears throat> उन लोग का बाबा जी का ठुल्लू के सिवाय कुछ नहीं मिलेगा। क्योंकि अगर टाइगर jairam mahto आ रहे हैं तो झारखंडियों के हित में और अपने ही हित में आ रहे हैं और ये रोजगार के अवसर के रूप में आ रहे हैं, क्योंकि jharkhand आज बाईस साल हो गया लेकिन एक niyojan niti नहीं बना पाए हैं, तो कहीं ना कहीं छात्रों के ये नुकसान है। और ये टाइगर jairam mahto आ रहे हैं एक तारीख को गांधी मैदान हजारीबाग में, तो सभी बेरोजगार युवाओं को उसको आभार प्रकट करना चाहिए और सभी को उनको साथ देना चाहिए। क्योंकि अगर एक पढ़े लिखे युवा अगर इस क्षेत्र में नहीं आते हैं, अगर क्रांतिकारी के रूप में नहीं आते हैं, तो कहीं ना कहीं बेरोजगार जो पढ़े लिखे युवा बेरोजगार छात्र का बहुत ही नुकसान होगा। क्योंकि आप अगर सोचिएगा कि बैठ बैठ के हम पढ़ पढ़ के कर ले तो कुछ होने वाला नहीं है। और जितने भी विधायक मंत्री लोग हैं यहाँ सब जांच चुके हैं, परख चुके हैं कि यहाँ के छात्र जो है सोया हुआ है, हम लोग को कुछ कबाड़ उखाड़ फेंक नहीं पाएगा। इसलिए हम लोग जो है जेएसएससी की टीम द्वारा टाइगर jairam mahto को गांधी मैदान हजारीबाग बुला रहे हैं, ताकि कि आकर्षित लाखों के युवा में उपस्थित हो रहे हैं कल हजारीबाग में।
कल आप लोगों ने कार्यक्रम किया, उसमें क्या?
जी जी, उसी के चर्चा के लिए कार्यक्रम कर रहे थे कि टाइगर jairam mahto के आना जरूरी है, क्योंकि अगर एक शेर है और जंगल में जब तक से दहाड़ता नहीं है, शांत रहता है, जब शेर दहाड़ देता है तो देखते होंगे छोटा जीव जंतु जितना है आपस में बातचीत करने लगता है कि अब कौन ना कौन आ गया, और आंधी तूफान जैसा आने लगता है। और कहीं शेर अगर दहाड़ने के लिए आ रहे हैं तो बहुत खुशी जाहिर है बेरोजगार छात्रों के लिए। जब वो दहाड़ेंगे तब ये विधायक मंत्री लोग का जो है कान में थोड़ा रेंगने का प्रयास करेगा। इन लोग वैसे सोया हुआ है, कान डाल के, तेल डाल के कान में, तो कहीं ना कहीं रामगढ़ उपचुनाव की तैयारी हजार छात्र अभ्यर्थी नॉमिनेशन करवा रहे हैं, क्योंकि जब नज़दीकी एग्जाम है उसमें तो एग्जाम सरकार ले नहीं रही है, उसी के वजह से सामने एग्जाम है रामगढ़ उपचुनाव, उसी में सभी छात्र बहाली मतलब कि अप्लाई कर रहे हैं उसमें फॉर्म।
क्या रामगढ़ उपचुनाव की तैयारी होगी? आप लोग बोला तो नियुक्ति नहीं तो अब विधायक।
जी जी बिल्कुल, सभी जगह ये रामगढ़ उपचुनाव नहीं, जितना भी चुनाव होगा, मुखिया हो गया, पर सरपंच हो गया, विधानसभा हो गया, लोकसभा हो गया, जिला परिषद हो गया, या जितना भी तमाम बहाली आएगा चुनाव से संबंधित सभी बेरोजगार और शिक्षित युवा जो है उसमें ज़रूर भाग लेंगे, सभी सभी में, सभी चुनाव में भाग लेंगे, क्योंकि यहाँ बहाली नहीं हो रहा है तो एक साइड चुनाव में अब ध्यान दिया जाएगा। कुछ होने वाला नहीं है सर। सबसे पहले सात काम, दुनिया के सब काम छोड़ के सबसे पहले आप niyojan niti बनाइए, उसके बाद आप कुछ कीजिए। नहीं बजट तो बार बार कर रहे हैं, किसका फायदा होता है बजट में बताएं? हम लोग का फायदा होता है? अभी तक तीन महीना से रूम रेंट नहीं दिए हैं, घर में जितना इनकम आ रहा है उतना ही आ रहा है, तो कौन चीज़ का बजट पेश हो रहा है? सबसे पहले आप रोजगार दीजिए, नौकरी दीजिए, ऑटोमेटिक बजट सुधार हो जाएगा।
मोदी सरकार का लास्ट बजट है ये। केंद्र सरकार ने भी कहा था
मोदी सरकार रहो या राज्य सरकार, सब यहाँ छात्रों को खून चूसने के सिवा और कोई नहीं कुछ करेगा। छात्र को कोई नहीं ध्यान देगा, सब अपना पैकेट के चक्कर में बजट पेश करता है, समझे अपना पैकेट इन लोग गर्म कर रहा है, किसी का बेरोजगारी के गर्म नहीं होगा। जैसी बजट के नाम सुनिए समझे कि उन लोग को खजाना जो है भर रहा है, उन लोग खाली नहीं कर रहा है।
चुनाव का तैयारी।
चुनाव जो है तैयारी हो रहा है, हम लोग को पाँच या सात तारीख के जितने भी बेरोजगार युवा हैं उपचुनाव में भाग लेंगे और तैयारी हो चुका है और अभी हो भी रहा है।
नियोजन जन आक्रोश महारैली हजारीबाग में रही गई रखी गई है, जिसका स्थान है संत कोलम्बस कॉलेज नीलांबर पीताम्बर चौक में, समय 10 बजे से, जिसमें से मुख्य प्रवक्ता टाइगर jairam mahto, देवेंद्र नाथ महतो, छात्र नेता मनोज यादव, उदय मेहता और संजय मेहता भी उपस्थित रहेंगे। तो सभी जितने भी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले छात्र हैं वो अपने niyojan niti की मांग को लेकर वहां पर पहुंचे, ताकि सरकार हमारी मांग को, हमारी भीड़ को देखे, जाने, समझे और हमारी आक्रोश को देखने के बाद तत्काल ये निर्णय ले और खतियान आधारित स्थानीय niyojan niti बनाए। अगर हम लोग इसका आंदोलन नहीं करते हैं बेहद रूप से तो सरकार जागेगी नहीं, और सरकार जागेगी नहीं तो हमारी niyojan niti नहीं बनेगी, और जब niyojan niti नहीं बनेगी तो नियुक्ति कैसे होगी? बिना नीति का नियुक्ति हो ही नहीं सकता। नीति के नियुक्ति के लिए दो चीज़ें जो महत्वपूर्ण होती है, एक स्थानीय नीति और दूसरा niyojan niti. और ये दो नीतियाँ जब तक नहीं बनेगी तब तक आप कितना ही माथा पटक लीजिए, कितना ही सर पटक लीजिए, आपको नौकरी नहीं मिलने वाला है। इसीलिए सभी विद्यार्थियों से, झारखंड में जितने भी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करते हैं, उन सभी विद्यार्थियों से आग्रह करेंगे, निवेदन करेंगे कि कल अवश्य अपनी niyojan niti को मांग को लेकर हजारीबाग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुँचे, ताकि सरकार हमारी मुंडी को देखकर, क्योंकि कहा जाता है कि लोकतंत्र में मुंडी की संख्या गिनी जाती है, जिसकी मुंडी की संख्या अधिक होगी सरकार उसी की तरफ झुकेगी। तो अगर आप चाहते हैं कि झारखंड में एक स्पष्ट niyojan niti और स्थानीय नीति बने तो कल नियोजन जन आक्रोश महारैली में जरूर शामिल होंगे। धन्यवाद, जोहार, जय झारखंड।
जहाँ तक उन्नीस सौ बत्तीस की का ये जो खतियान वाला जो सवाल है, ये तो तीन साल से ऐसे ही गोल गोल घुमाया जा रहा है। और मैं माननीय मुख्यमंत्री से जी से यही कहना चाहूँगा, आपने तीन साल तो ऐसे ही वक्त बेवक्त गंवा चुके हैं। अब जो आने वाला जो सत्र है, अभी बजट सत्र आने को है, अभी रामगढ़ चुनाव है, अगर आपको आने वाले समय में, चाहे वो रामगढ़ उपचुनाव हो चाहे दो हज़ार चौबीस का चुनाव हो, अगर आपको भली भांति कुछ अच्छा करना है, दोबारा सत्ता में आना है, तो जो बजट सत्र में रोज़गारों के लिए रोज़गार युवा जो सड़क में घूम रहे हैं उनके हित में नियोजन ये आपका बजट सत्र होना चाहिए।
आपका शिक्षा का जो बजट हो उसको सुधारने की कोशिश किया जाए। और साथ ही जो रामगढ़ उपचुनाव को देखते हुए जो तत्काल जितने भी वैकेंसी को रोक दिया गया है और उसको अभी तक नियमावली इनका जो स्टैंड था 26 तारीख तक क्लियर करने करने का प्लान था कि हम 26 तारीख तक niyojan niti नया लेके आ रहे हैं, पर अभी तक वो फरवरी आने को है, अभी इसका कोई अता पता नहीं है। और अभी इससे पहले तो बजट सत्र आएगा, अब देखते हैं बजट सत्र में इनका क्या बजट बनाया गया है हम छात्रों के लिए, युवाओं के लिए, से शिक्षा क्षेत्र हो गया, रोजगार क्षेत्र हो गया, चाहे जितने भी अभी तमाम योजनाएँ इनके द्वारा लाई गई लेकिन धरातल पर उतर नहीं पाई। तो बहुत सारे मुद्दे हैं, तो देखते हैं अब क्या होता है। अब जी ये बिल्कुल इसमें पूरा प्लान हमारा स्टैंड क्लियर है। हम छात्रों ने सीधे डिसाइड किया है कि यहाँ पे जाके जो नामांकन का जो संख्या है भारी से भारी भारी संख्या में छात्र नामांकन अपना जारी करेंगे, क्योंकि इनका जो सरकार में जब आए उनका चलाने का जो तरीका है कहीं ना कहीं एक उलटफेर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि राम रामगढ़ उपचुनाव जैसे ही इनका चुनाव आता है उन्नीस सौ बत्तीस याद आ जाता है, चाहे रोज़गार को नियुक्तियाँ याद आने लगती है, और जैसे ही ये ख़त्म हो जाता है, इससे पहले ही मांडर चुनाव हुआ था, खूब रोज़गार और ये वो करने लगे, लेकिन उसके बाद अपना मुद्दा शांत हो जाता है, पीछे हो जाते हैं, फिर अपना ये चादर समेट लेते हैं और हमें छोड़ दिया जाता है। तो ये चीज़ अब होने वाला नहीं है। अब छात्र ही रोड में उतरेंगे, छात्र ही चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि अब युवाओं को जिस तरह से ये परेशान कर चुके हैं ये सरकार, जिस तरह से त्रस्त हो चुकी है युवा, तो अब कहीं ना कहीं हम युवाओं युवाओं को ही आगे होना होगा, बढ़ चढ़ कर पार्टिसिपेट करना पड़ेगा।